Students of CBSE board class tenth eleven twelfth, बच्चों आपके लिए बहुत बड़ी खबर आई है। सीबीएसई बोर्ड ने बहुत बड़ा चेंज करने का फैसला लिया है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो लग चुकी है, ठीक है। सीबीएसई ने एक बहुत बड़ा पैनल बनाया था, टीम कमेटी बनाई थी और उसके हिसाब से डिसीजंस लिए जा रहे हैं। There are very vital changes जो हो रही हैं। आपने चेंजेस देखने शुरू कर दिए होंगे। सीबीएसई के वेबसाइट पर बुक्स अपडेट हो गई हैं, है ना, बुक्स अपडेट हो गई, करिकुलम आ गया, सिलेबस आ गया, मार्किंग स्कीम आ गई, सैम्पल क्वेश्चंस तक आ गए। ये तो छोटी बातें हैं, ये तो होनी थी। इसके अलावा काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस आए हैं। पहला बड़ा चेंज ये आया है कि अब तक आप क्या सिक्स सब्जेक्ट्स ले सकते थे बोर्ड एग्जाम में, you could opt six subject जिसमें पांच मैंडेट थे, तो आप एक्स्ट्रा या एडिशनल एक सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते थे, है ना। अब क्या कर सकते हो आप, मैक्सिमम टेंथ वाले तो एट सब्जेक्ट्स ऑप्ट कर सकते हैं। तो इससे फ़ायदे बहुत सारे होंगे जो धीरे धीरे सीबीएसई बताएगी। पहला बेनिफिट तो इसका ये है कि बच्चों की एक्सपर्टीज़ बढ़ सकती है। मान लो कि किसी को मान लो आप साइंस के स्टूडेंट हो, आपको ह्यूमैनिटीज़ में इंटरेस्ट है, तो पहले साइंस वाले स्टूडेंट जो थे ना, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के अलावा ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स ऑप्ट नहीं कर सकते थे। बट अब ये ट्रेंड को चेंज कर दिया गया, क्योंकि ऐसा कोई रूल नहीं है ना कि साइंस वाले ह्यूमैनिटी का कोई सब्जेक्ट पढ़ नहीं सकते, तो इसीलिए अब आप कॉम्बिनेशन में सब्जेक्ट्स चूज़ कर सकते हैं। ये एक दूसरा बेनिफिट आपको हो रहा है, ठीक है। तीसरी ये बात है, दो एग्ज़ाम्स होने की बातें हो रही हैं, ठीक है। सु, सुना ये जा रहा है कि एक नवंबर में होगा, एक मार्च एंड में होगा या फेब सब के आसपास। तो या तो दोनों एग्ज़ाम का क्या होगा कि परसेंटेज करके, जैसे लास्ट ईयर हुआ था, तो लास्ट ईयर हालांकि बच्चे बिल्कुल भी खुश नहीं थे उससे, क्योंकि उन्हें वेटेज नहीं पता था। एग्ज़ाम के दो टर्म में बांट दिए गए थे, टर्म वन और टर्म टू। अब क्या था, वेटेज को लेकर सीबीएसई ने क्लैरिटी नहीं की थी। शुरू में बोला था कि फिफ्टी परसेंट एक का, फिफ्टी परसेंट दूसरे का। तो अब ये भी कर सकती है कि कुछ वेटेज लगा दे कि एक एग्जाम का सर्टेन वेटेज, दूसरे का सर्टेन वेटेज। या दूसरा ये भी कर सकती है कि जैसे जेई मेंस में होता है कि आप एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है, जिसमें आपके सबसे ज़्यादा नंबर है वो आप ऑप्ट कर लो, तो ऐसा भी हो सकता है। तो एग्जैक्टली क्या होगा ये जब पॉलिसी बाहर निकल के आएगी तो पता चलेगा। तो बेनिफिट्स हैं, बेनिफिट सीबीएसई बता रहा है कि अगर पार्ट वाइज अगर पार्ट वाइज एग्जाम ले टर्म वन टर्म टू करके तो सिलेबस बढ़ जाएगा। तो अगर वैसा हुआ तो आपको फुल कवरेज मिलेगा, सिलेबस को आप आसानी से पढ़ सकते हो। तो बेनिफिट, जहाँ किसी चीज़ का फ़ायदा है वहाँ नुकसान तो है ही है। मेरिट एंड डिमेरिट साथ साथ चलते हैं ना। तो मेरिट तो है, अगर दो एग्ज़ाम के मेरिट अगर सिलेबस बांट दे तो आपके लिए फिर भी मेरिट है, खासकर ट्वेल्थ वालों के लिए, कि आपका टॉपिक घट जाएगा, तो एग्ज़ाम में रिवाइज करने में दिक्कत होगी। तो उसका प्रॉब्लम ये हो जाता है कि उसी टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन जब आते हैं तो इन डेप्थ क्वेश्चन आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। और फिर स्टूडेंट्स का स्ट्रेस लेवल कुछ और ही हो जाता है कि यार नवंबर में भी एग्जाम है, मार्च में भी एग्जाम है, तो आपको बेसिकली पता नहीं होता। सीबीएसई जब रिजल्ट निकालने लगती है तो वो एग्जैक्टली अपने वेटेज को एक्सप्लेन करती है। लास्ट ईयर बहुत दिनों तक ये स्ट्रेस चला था। तो ये आप समझ लीजिए कि ये पॉलिसीज़ लगने तो वाली हैं। अब इसका क्या आउटकम होगा, बच्चों के बेनिफिट में क्या जाएगा और डिमेरिट्स इसके क्या होंगे या आपको क्या इसमें फ्लॉज नज़र आएंगे, ये तो जब एग्जैक्टली पॉलिसीज़ के जो चीज़ें आएंगी सामने तो हमें पता चलेगा, ठीक है। तो अगर हम लास्ट ईयर के हिसाब से देखें तो शायद सिलेबस दो भागों में बटेगा। अगर वैसा हुआ तो पार्ट वन जैसे टर्म वन टर्म टू करके कर दिया जाएगा और इसका वेटेज थर्टी सेवेंटी था, जबकि बच, कुछ बच्चे फिफ्टी फिफ्टी चाह रहे थे, तो different category of students different passing criteria मांग रहे थे। तो सीबीएसई ने भी ये सब बताया तो नहीं है। हालांकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जब लगी है तो चेंजेस बहुत सारे हैं, चेंजेस दिखने शुरू भी हो गए हैं। हो सकता है इस बार जो बच्चे बोर्ड दे, दे चुके हैं उनके रिजल्ट्स जो हैं वो अप्रैल एंड में ही आ जाएं, क्योंकि सीबीएसई इस तरीके से फास्ट मोड में बहुत सारे स्पेशलाइज्ड टीचर्स हायर किए गए हैं आपकी Copy Checking के लिए। तो Copy Checking इतनी फास्ट फॉरवर्ड मोड में हो रही है कि कयास ये भी लगाया जा रहा है कि अप्रैल एंड में टेंथ का रिजल्ट आ जाएगा और इस बार सीबीएसई अपने रूल को फॉलो ना करते हुए शायद टेंथ का रिजल्ट पहले देते और ट्वेल्थ का बाद में, बट एट द एंड ये सीबीएसई है, thirty five lakh student humongous number है, है ना। तो इतने डेटा को कवर करने में सीबीएसई टाइम तो चलो लगा लेगा, लेकिन कुछ चीज़ें स्कूल पे भी डिपेंड करती है ना कि स्कूल के जो प्रिंसिपल्स हैं अगर वो इंटरनल मार्क्स टाइम पे नहीं देते हैं ना तो रिजल्ट्स ऑटोमेटिकली गेट्स डिलेड, जो कि लास्ट टाइम हुआ था। तो अब क्या होगा ये बताया अभी पता नहीं है हमको, ये बस मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमें ये जानकारी मिल रही है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत आपके जो एग्ज़ाम्स है उसमें बिग मेजर चेंजेस आएंगे। अभी इतनी इन्फॉर्मेशन है, फर्दर जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको मैं दे दूंगी। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। NCERT line by line explain करने वाली हूँ क्लास ट्वेल्थ के केमिस्ट्री के लिए और <clears throat> क्लास टेंथ के साइंस को। सो, और भी फर्दर एवरी अपडेट्स जो होगा, चाहे जेई का हो, नीट का हो, सीबीएसई का हो, सीआईएसई का हो, तो you will be updated. So आप चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक शेयर करना भी मत भूलिएगा। So wish you all the very best.